राजस्थान में इस समय जहां BJP उत्साह में नजर आ रही है, तो वहीं Congress को चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार भी नहीं मिल रहे। वहीं दूसरी तरफ Congress के नेता लगातार पाला बदल करके BJP में जा रहे हैं। एक तरीके से कह सकते हैं कि Congress का आलाकमान अपने नेताओं को इस समय संभाल नहीं पा रहा और अनुशासन का पाठ पढ़ाने वाली देश की सबसे पुरानी पार्टी अब अपने नेताओं को एकजुट भी नहीं कर पा रही। ताज़ा जानकारी के अनुसार पूर्व केंद्रीय मंत्री लालचंद कटारिया, पूर्व विधायक आलोक बेनीवाल, राजेंद्र यादव, रिचपाल मिर्धा, विजयपाल मिर्धा, सुरेश चौधरी और खिलाड़ी लाल बैरवा जल्द ही भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं। बताया जा रहा है कि करीब 30 से अधिक नेता और जनप्रतिनिधि भी इस दौरान इनके साथ शामिल होंगे, जिसमें जिला प्रमुख, जिला परिषद सदस्य, सरपंच और पंचायत समिति सदस्य भी सम्मिलित हैं। आपको बता दें कि शनिवार को मध्य प्रदेश के कद्दावर नेता सुरेश पचौरी और संजय शुक्ला ने भी भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर ली है। इधर दूसरी तरफ भारतीय आदिवासी पार्टी के साथ होने वाले गठबंधन पर बांसवाड़ा डूंगरपुर से भाजपा के उम्मीदवार mahendrajeet singh malviya ने करारा तंज कसा है। उन्होंने कहा कि नाला तो समुद्र में मिलता है, ये सुना है, लेकिन समुद्र नाले में मिलता हो ऐसा पहली बार सुनने में आया। Congress कहती है कि बांसवाड़ा डूंगरपुर में वो जीत का डंका बजाएंगे, लेकिन ये तो मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं। पहले सामने लड़ने वाला उम्मीदवार तो लेकर के आ जाएं। आप भी सुनिए क्या कहा mahendrajeet singh malviya ने।
और अभी एक हवा चल रही है कि Congress और BAP समझौता कर रहे हैं। सुनना मेरी बात को, इसको समझौता कर रहे हैं कि उदयपुर सीट तो Congress को दे दो और बांसवाड़ा डूंगरपुर BAP को दे दो। तो नाला है वो समुद्र में तो मिलता है, लेकिन समुद्र नाला में मिलता है, नई बात सुनी हो। तो 5000 लोग जो जहां 3 लाख लोग इकट्ठे होते थे, वहां 5000 लोग इकट्ठा करके ये चैलेंज कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी को कि हम जीत का डंका बताएं, बजाएंगे। ये मुंगेरी लाल के हसीन सपने भूल जाओ, ये तो खत्म हो चुका है खेल।
स्पेशल डेस्क से Rajasthan coverage की रिपोर्ट।
दिन भर की सारी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें Rajasthan coverage को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप रहें अपडेटेड हमेशा।